नमस्कार दोस्तों, झारखंड gk के 100 महत्वपूर्ण प्रश्न में आपका स्वागत है। दोस्तों मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि इसमें टोटल 100 प्रश्न को हमने इंक्लूड किया है जो सभी इंपॉर्टेंट है और आपके आगामी किसी भी परीक्षा यदि आती है, JSSC, JPSC, teacher level की आती है, उसमें इस प्रश्न को पूछे जाने की ज़्यादा संभावना है। तो इस वीडियो को शुरू से आप अंत तक जरूर देखेंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे हम शुरू कर लेते हैं पहला प्रश्न। आपको पहला प्रश्न शुरू करने से पहले बता दें कि इसमें आज हम लोग टोटल 50 प्रश्न देखेंगे और 50 प्रश्न जो है अगले वीडियो में हम लोग देखेंगे। तो ये पार्ट वन आप इसको सोच के चले, पार्ट टू अगला दिन अपलोड होगा। देखिए पहला प्रश्न क्या है, झारखंड की पहली जनगणना किस वर्ष हुई थी? सही उत्तर है अठारह सौ बहत्तर ईस्वी। अगला प्रश्न है, उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल का मुख्यालय कहाँ है? सही उत्तर है हजारीबाग। अगला प्रश्न है, किस जिले में सर्वाधिक अनुसूचित जाति के व्यक्ति निवास करते हैं? क्या पूछा जा रहा है, सर्वाधिक अनुसूचित जाति के व्यक्ति निवास करते हैं। सही उत्तर होगा पलामू। अगला प्रश्न है, साहित्य अकादमी के पुरस्कृत पुस्तक मुंडारी टू कोठारी के लेखक कौन है? तो मुंडारी टू कोठारी के जो लेखक हैं वो है मनन सिंह मुंडा। सही उत्तर क्या होगा? मनन सिंह मुंडा। तो इस पुस्तक को क्या मिला है? साहित्य अकादमी के द्वारा पुरस्कार किया गया है, इसलिए प्रश्न इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखेंगे। अगला प्रश्न की ओर चलते हैं, मसाले की खेती झारखंड में किस जिले में सर्वाधिक की जाती है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। तो सबसे अधिक खेती की जाती है मसाले की पलामू में। अगला प्रश्न है, गौतम बुद्ध अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? सही उत्तर है कोडरमा। अगला प्रश्न है, बिरसा भगवान जैविक उद्यान कहाँ स्थित है? सही उत्तर है रांची। तो अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं यहाँ पे। अगला प्रश्न है, झारखंड में कितने प्रतिशत खनिज भंडार और संचित हैं? सही उत्तर होगा तिहत्तर प्रतिशत। अगला प्रश्न है, बेतला राष्ट्रीय अभ्यारण्य किस वर्ष प्रोजेक्ट टाइगर के तहत संरक्षित क्षेत्र घोषित किया गया था? तो बेतला राष्ट्रीय अभ्यारण्य जो है उसको संरक्षित क्षेत्र में घोषित किया गया था, संरक्षित क्षेत्र घोषित किया गया था सन उन्नीस सौ चौहत्तर में। ये प्रश्न बार बार पूछा जाता है कि बेतला राष्ट्रीय अभ्यारण्य किस जगह पर स्थित है, इसको ध्यान में रखेंगे और कब इसका संरक्षित क्षेत्र घोषित किया गया था इसको। अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, झारखंड में अभ्रक की खान कहाँ पाई जाती है? सही उत्तर होगा कोडरमा। अगला प्रश्न है, झार राजमहल ट्रैप किन चट्टानों से निर्मित है? तो राजमहल का ट्रैप जो है वो किस चट्टान से निर्मित है? सही उत्तर होगा बेसाल्ट। झारखंड का पहला मुख्यमंत्री कौन था? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, सबको पता भी होगा इसका, इसका आंसर सही उत्तर होगा बाबूलाल मरांडी। वर्तमान में झारखंड के मुख्यमंत्री कौन है? हेमंत सोरेन है। किस पार्टी से संबंधित है हेमंत सोरेन? इनका कौन सी पार्टी है? तो इनका है जे एम एम, झारखंड मुक्ति मोर्चा। बात करें कि बाबूलाल मरांडी जब मुख्यमंत्री बने थे झारखंड के, उस टाइम ये कौन सी पार्टी से बने थे? तो ये बने थे बीजेपी। तो बीजेपी से बने थे, कुछ इसमें तानातनी हुई तो इन्होंने बीजेपी को समाप्त कर दिया था, इन्होंने बनाया था जे वी एम, ठीक है, झारखंड विकास मोर्चा। और उसके बाद इन्होंने क्या किया, उसके बाद इन्होंने क्या किया, जे जेवीएम को भी, जेएमएम, जेवीएम को भी इन्होंने छोड़ के और बीजेपी में फिर से शामिल हो गए। तो आप इसको ज़रूर ध्यान में रखेंगे, ठीक है। तो दोस्तों डिस्प्ले का यहाँ पे लाइट थोड़ा सा अचानक कम हो गया था, माफ़ कीजिएगा। अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। राजमहल ट्रैप किन चट्टानों से निर्मित है? ये तो हो गया था, बाबूलाल मरांडी तक हो गया था। तो वर्तमान में बाबूलाल मरांडी अभी किस पार्टी में है? तो ये है बीजेपी में, ध्यान रखिएगा, वर्तमान का बात बोल रहे हैं। अगला प्रश्न देखिए, तोमचाची अभ्यारण्य झारखंड के किस जिले में स्थित है? तो तोमचाची अभ्यारण्य झारखंड के धनबाद जिले में स्थित है। अगला प्रश्न है, छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम कब पारित किया गया था? सही उत्तर है एक नवंबर 1908 ईस्वी में। कब किया गया था छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम पारित? तो एक नवंबर 1908 ईस्वी में किया गया था। अगला प्रश्न है, झारखंड पार्टी की स्थापना संस्थापक कौन थे? तो झारखंड पार्टी की जो स्थापना या फिर जो संस्थापक थे वो थे जयपाल सिंह मुंडा। कब इसका स्थापना हुआ था झारखंड पार्टी का? तो इसका स्थापना हुआ था 1950 ईस्वी में। संथाली लिपि ओलचिकी के आविष्कारक कौन है? सही उत्तर है रघुनाथ मुर्मू। देखिए, जिस तरह से हम लोग हिंदी को देवनागरी लिपि में लिखते हैं, अंग्रेजी को रोमन लिपि में लिखते हैं, उसी तरह से संथाली का भी एक अपना लिपि है और ये प्रश्न पूछा भी जाता है और पूछा भी गया है। तो संथाली लिपि, संथाली संथाली भाषा को जो लिखी जाती है कौन सी लिपि में लिखी जाती है? तो इसका ओलचिकी लिपि में लिखा जाता है इसको। अगला प्रश्न है, जनसंख्या की दृष्टि से कौन सी जनजाति सर्वाधिक है? तो झारखंड में सबसे अधिक जनसंख्या वाला जो जनजाति है वो संथाल जनजाति, एक नंबर पर आती है संथाल जनजाति। अगला प्रश्न है, जादू पटिया झारखंड के किस जनजाति की चित्रकला शैली है? सही उत्तर है संथाल जनजाति की। पूछा जाता है झारखंड में जादू पटिया क्या है? तो देखिए झारखंड में जादू पटिया जो है वो चित्रकला चित्रकला है, चित्रकला की एक शैली है, ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, बौद्धकालीन भद्रकाली मंदिर कहाँ स्थित है? सही उत्तर है चतरा। अगला प्रश्न है, मुगल सूबेदार मानसिंह ने किस क्षेत्र में अपनी राजधानी बनाई थी? तो मुगल सूबेदार मानसिंह ने राजमहल क्षेत्र को अपना राजधानी बनाया था इन्होंने, ठीक है। किसको बनाया था? तो राजमहल को इन्होंने अपना राजधानी बनाया था। अगला प्रश्न है, राज्य की सबसे प्रदूषित नदी कौन सी है? तो झारखंड राज्य की सबसे अधिक प्रदूषित नदी दामोदर नदी है। दामोदर नदी को बिहार का शोक भी, सॉरी बंगाल का शोक भी कहा जाता है, ध्यान रखिएगा। और बिहार का शोक कहा जाता है कोसी नदी को। अगला प्रश्न है, झारखंड में राष्ट्रीय राजमार्गों की कुल लंबाई कितनी है? तो पूछा जा रहा है राष्ट्रीय राजमार्ग, ना कि राजकीय राजमार्ग, ठीक है। तो राष्ट्रीय राजमार्गों की जो कुल लंबाई है 1960 किलोमीटर है। दामोदर नदी का उद्गम किस पठार से होता है? सही उत्तर है छोटा नागपुर का पठार। अगला प्रश्न है, पद्मश्री सम्मान से सम्मानित झारखंड के प्रथम आदिवासी का क्या नाम है? सही उत्तर है जुएल लकड़ा। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है पद्मश्री का बात आया है और सम्मान से सम्मानित होने वाले प्रथम आदिवासी जो पहले बार इनको सम्मानित किया गया था वो है जुएल लकड़ा।
अगला प्रश्न है, तसर उत्पादन में झारखंड का देश में कौन सा स्थान है? सही उत्तर है पहला। तसर उत्पादन में झारखंड का देश में पहला स्थान है। अगला प्रश्न है, झारखंड में कौन सा परमाणु खनिज पाया जाता है? सही उत्तर है थोरियम। अगला प्रश्न है, झूमर, पायका, नटवा तथा अग्री सभी किसके प्रकार हैं? तो यह है झारखंड के लोक नृत्य। पूछा जाता है कि इनमें से झारखंड के कौन कौन से लोक नृत्य हैं, तो यदि आपके सामने नाम आएगा झूमर, पायका, नटवा और अग्नि, ठीक है, तो ये क्या है? झारखंड के सभी लोक नृत्य हैं। अगला प्रश्न है, केंद्रीय खनन एवं ईंधन अनुसंधान संस्थान झारखंड में कहाँ स्थित है? सही उत्तर हो जाएगा धनबाद, ठीक है, धनबाद में स्थित है केंद्रीय खनन एवं ईंधन अनुसंधान संस्थान, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। गोड्डा, देवघर, दुमका जिला झारखंड के कौन से प्रमंडल के भाग हैं? सही उत्तर है संथाल परगना के, ठीक है। तो यहाँ पे प्रमंडल की यदि बात करें कि झारखंड में कुल कितने प्रमंडल हैं, तो पाँच प्रमंडल हैं। तो ये किस प्रमंडल में आता है? गोड्डा, देवघर, दुमका, तो यह है संथाल परगना के अंतर्गत आता है। तिलैया डैम किस नदी पर स्थित है? सही उत्तर हो जाएगा बराकर। अगला प्रश्न है, किरिंग बापला किस आदिवासी से संबंधित है? तो ये संथाल आदिवासी से जनजाति से संबंधित है। अगला प्रश्न है, झारखंड के विश्व विजेता बनने वाले झारखंड के प्रथम शतरंज खिलाड़ी का नाम क्या है? तो इसका नाम है दीप सेन गुप्ता। अगला प्रश्न है, ओ अजन्मा सुनो, ठीक है, काव्य के रचनाकार कौन है? तो वचन देव कुमार, ये झारखंड के लेखक हैं ओ अजन्मा सुनो, ठीक है। तो इसको किसने लिखा है? वचन देव कुमार ने लिखा है। आगे की ओर बढ़ते हैं, यहाँ पे कोनार जल विद्युत केंद्र से संबंधित प्रश्न है कि कोनार जल विद्युत केंद्र किस जिले में स्थित है? सही उत्तर हो जाएगा हजारीबाग। अगला प्रश्न है, हुंडरू जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो स्वर्ण रेखा नदी पर स्थित है। दोस्तों जलप्रपात से संबंधित हमने वीडियो बना के डाल दिया है, वहाँ से आप दस या बारह जलप्रपात के बारे में डिटेल से उसका उद्गम स्थान कितने ऊंचाई से गिरती है उसका वीडियो मिल जाएगा, आप वहाँ से जाके देख लीजिएगा मेरे चैनल से, ठीक है। अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं, झारखंड में कितने सदन हैं? तो ये एक सदन है झारखंड में। और अगला प्रश्न है, बोकारो स्टील प्लांट की स्थापना किस देश के सहयोग से की गई है? तो सही उत्तर हो जाएगा सोवियत रूस से, ठीक है। कहाँ से बोकारो स्टील प्लांट की स्थापना की गई है? सोवियत रूस से। और अगला प्रश्न है, एशिया की सबसे बड़ी कोल वाशरी कहाँ है? तो सही उत्तर है करगली बोकारो में। तो एशिया की सबसे बड़ी कोल वाशरी जहाँ पे कोयले को वाश किया जाता है, कहाँ पे है? करगली बोकारो में। तो दोस्तों इस वीडियो में झारखंड जीएस का इतना ही। अगले वीडियो में मिलते हैं, जो बचा हुआ क्वेश्चन है उसको हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे। मैं आपसे एक चीज़ रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर जरूर कर दीजिए और कल का वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thank you, thank you for watching.